होटल यह पन्डाल देख सकते हैं सेम भड़ जाएंगे और जो बंगालिया नियामत पूर कई नाम ज है लेकिन हाकीकात यहां पे लिखा जाता है जोकी आगे आगे आपको दिखाएंगे ताज होटल ताज होटल जैसा यहाँ दुरुगापुजा पंडाल है जो बंगाल का फेमस एक पंडाल बनाए गया है जो लोग यहाँ पे अभी दुरुगापुजा आने से पहले यहाँ बहारी तदार में लोग आ रहे देखने के लिए इसलिए देखने आ रहे हैं कि जब अटमिनों में देश्मी हो जाएगा तो बहुत काफी भीड हो जाएगा तो बहुत मुस्तिल होगा सरदालों को पंडाल तक पहुचने में इसलिए अभी से भीड लग रहा है आपको दिखाते हैं ताज ओटल दुर्गापुजा पंडाल जो की लगतार इस वीडियों सोथपूर कोलरी जिसे काते हैं सोथपूर कोलरी में एक दुर्गापुजा पंडाल जो की फेमस पंडाल एक ताज होटल का नाम से जो फेमस है वही ताज होटल का तर्ज पर यह पंडाल बनाया गया है जो की पंडाल देख सकते हैं बहुत ही खुबसूरत पंडाल है और ऐ सुन्धर्ता का और भव्यता और दिब्वयता का दरशन कर सके जो कि देख सकते हैं ऐसे भी जो बंगाल का दुरगा-पुजा होता है वो सबसे नामी होता है और यह नजारा जो देख सकते हैं चारो तरफ से किस प्रकार से आईए आपको सामने सी दिखाते हैं ताज होटल है ताज होटल जो है पुरा विस्व में नामी है जब से ताज होटल में कांड हुआ तब से वो पुरा विस्व भारत से लेके पुरा विस्व में नामी हो गया और यहां पे उसी का तरज पे यहा जारा है जो कि अपने आखों में इस सुंदरता को कैद कर सकते हैं इतना सुंदर तस्वीर है जो बंगाल की धर्ती ये नियामतपूर की जगा है नियामतपूर सोथपूर को लेरी का जो कि ताज होटल का पंडाल और ये मंदीर जो देख सकते हैं जो परतिमा है ताज होटल मे ये आज पच्मिश चठी का दिन आगी है इसलिए आज उतना भीड नहीं है न तो खचा खच भीड रहता है जो कि इतना बढ़ियां कब्रेज नहीं हो पाता जो कि देख सकते हैं और यही ताज होटल का पंडाल है पंडाल के अंदर ये माता दुरगा की परतिमा है जो कि परतिमा है और अदबूत सकतियां है माता रानी के जो देख सकते हैं ये ताज होटल का बागे बाद आप लोग क्या सुचते हैं अपना राय जरूर रखिएगा जहिन